Welcome to the channel students. तो आज है हमारा General Organic Chemistry के फुल कोर्स का पार्ट नंबर 3, जिसमें कि आज हम डिस्कस करेंगे साइक्लिक एंड एरोमेटिक कंपाउंड्स की IUPAC nomenclature। ठीक है, तो हम इस वीडियो में साइक्लिक कंपाउंड से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद हम इसी वीडियो में एरोमेटिक कंपाउंड्स की नोमेनक्लेचर के बारे में डिस्कशन करेंगे with previous year problems for your NEET EXAM। तो देखिए, जो साइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है, साइक्लिक कंपाउंड्स में कोई हार्ड एंड फास्ट रूल्स नहीं होते। सिर्फ क्या होता है कि जो भी साइक्लिक पार्ट है, साइक्लिक रिंग टाइप जो भी हमारा सब्सटेंस है, कंपाउंड है, उसके नेम के आगे हमें साइक्लिक वर्ड यूज कर लेना है। बट कंफ्यूजन कहाँ पर होती है, जब उसके साथ कोई साइड चेन अटैच हो जाए या कोई फंक्शनल ग्रुप जुड़े हों, उसका नाम हमें कैसे लिखना है वो हम यहाँ पर देखेंगे और हम इनको एग्जाम्पल्स के साथ ही समझने की पूरी कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ सभी एग्जाम्पल्स को नोट डाउन करना है, साथ में मैं आपको जो भी उसके बारे में इंपॉर्टेंट बताऊंगा वो भी आपको साथ में ही नोट डाउन करना है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो, सबसे पहला हमारे पास एग्जाम्पल है, first example is, so substance is C H three, छह मेंबर की रिंग है और C H two C H three. ठीक है, ये हमारा सिंपल सा एक सब्सटेंस है। तो अब हमें यहां पर क्या रूल यूज करना है कि जब दो या दो से ज्यादा सब्स्टिट्यूएंट्स हो तो हमें अल्फाबेटिकल ऑर्डर यूज करना है। सब्स्टिट्यूएंट्स हैं, not functional group, this is a simple side chains. ठीक है, follow the alphabetical order for their names to give them the lowest number possible, and साथ में ध्यान रखना है कि लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स का रूल वहां पर वायोलेट ना हो। किसी भी कंडीशन में सेट ऑफ लोएस्ट लोकेंट्स का रूल वायोलेट नहीं होना चाहिए। यहां पर तो ओनली 2 है, इसमें तो सिंपली हो जाएगा। इसका नाम मिथाइल, इसका नाम इथाइल, सो इथाइल को मिलेगा 1 नंबर, इसको मिलेगा 2 नंबर। ठीक है, सो क्या आएगा, 1 इथाइल 2 मिथाइल साइक्लोहेक्सेन। 1 पर है इथाइल, 2 पर है मिथाइल, एंड रिंग क्या है, 6 मेंबर की रिंग है साइक्लोहेक्सेन। ये तो सिंपल था। ठीक है, अब ऐसे ही एक और एग्जांपल करते हैं। ये 6 मेंबर की रिंग है फिर से, और यहां पर हम सेम दो सब, अ, यहां पर लगा रहे हैं मिथाइल ग्रुप और यहां पर है that is C H two C H three ethyl group. अब इसमें हमें करनी है नंबरिंग। नंबरिंग अगर आप सिंपली फॉलो करते, अ, द इस इन दोनों का, जैसे हमने यहां पर फॉलो किया था अल्फाबेटिकल ऑर्डर, अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग क्या था, इसका नाम इथाइल, इसको हम देते 1 नंबर, 2 और यहां पर मिलता 3। तो हमारे सेट ऑफ लोकेंट्स क्या बन रहे थे, ध्यान से देखिएगा, 1 पर ये है, बाद में 3 3 3 3। तो अगर कोई और पॉसिबिलिटी हो सकती है, सोचिए कौन सी पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर हम यहीं से शुरू कर दें, अल्फाबेटिकल ऑर्डर को भूल जाएं, ठीक है, 1 2 3, तो क्या होगा 1 1 3। तो एक बात आपको याद रखनी है, सेट ऑफ लोएस्ट लोकेंट्स की जो हमारे लिए इंपॉर्टेंस है, प्रेफरेंस है, वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर से ज्यादा है, ठीक है, उसको हमने जरूर फॉलो करना है, अल्फाबेटिकल जो ऑर्डर है चाहे वो ना फॉलो हो। तो यहां पर हमें यही देखना है कि set of lowest locants follow करना जरूरी है, चाहे हमारा अल्फाबेटिकल ऑर्डर नंबरिंग के टाइम ना हो अप्लाई, ठीक है। तो इसका मतलब ये था wrong, this is the right one. इसका नाम लिखते हैं, 3 पर है इथाइल, तो वो तो यहां पर तो फॉलो होगा, ठीक है, ई से नाम शुरू होता है, इसको आगे लिखेंगे 3 इथाइल 1 1 डाई मिथाइल साइक्लोहेक्सेन, साथ में ही आएगा वहां पर ऊपर साइक्लोहेक्सेन। ऐसे आपको इन एग्जांपल्स को सोल्व करना है। ओके, नेक्स्ट इज द, जब साइक्लिक के साथ, रिंग के साथ कार्बन की चेन जुड़ी हो और उस कार्बन चेन में, उस कार्बन चेन में रिंग से ज्यादा जो है वो कार्बन एटम्स हो साइड चेन में, ठीक है, या फिर उसमें कोई फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो, तो हमारी वो साइड चेन है वही हमारी प्रिंसिपल या हमारी पेरेंट चेन बन जाती है। तो सो ये दोनों एग्जांपल्स हैं। अब देखिए यहां पर ये है हमारी रिंग, साइक्लिक रिंग, इसके साथ जो चेन जुड़ी है उसमें कितने कार्बन है, 5 कार्बन्स, इसमें है 4 कार्बन। तो हमारा जो मेन नेम होगा, जो हम यहाँ पर वर्ड रूट यूज करेंगे, वो हम इसी के अकॉर्डिंग यूज करेंगे। बट क्या कोशिश होगी, इसको हम लोएस्ट नंबर दें, ठीक है। उसके लिए चाहे आप यहां से स्टार्ट करें, चाहे आप यहां से करें, ये हमारी दूसरी टाइप है, 1 2 3 4 5, ठीक है। 3 नंबर पर क्या जुड़ा है, 4 कार्बन की चेन। 4 कार्बन को ब्यूटेन नाम देते हैं, साइक्लोब्यूटेन, बट ये हमारा सब्स्टिट्यूएंट बना है साइक्लोब्यूटाइल, ठीक है, 3 साइक्लोब्यूटाइल और जो हमारी पेरेंट चेन है that is the pentane, 5 carbon है पेंटेन, ओके, 3 साइक्लोब्यूटाइल पेंटेन। नेक्स्ट का नाम अब हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप की ज्यादा प्रेफरेंस है, जिसके पास है फंक्शनल ग्रुप वो हमारा बन जाएगा जो हमारी पेरेंट चेन बनेगी। तो बाहर जो चेन जुड़ी है इसके पास है फंक्शनल ग्रुप, तो यहां से शुरू करते हैं 1 2 3 4, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या है, साइक्लोहेक्साइल, 3 पर क्या है, 6 मेंबर वाली साइक्लिक चेन रिंग साइक्लोहेक्साइल, ठीक है, इसका नाम हो गया। अब ऊपर है 4 कार्बन का ब्यूट, ब्यूट लगेगा, ब्यूटेन, 2 नंबर पर क्या जुड़ा है, अल्कोहल ब्यूटेन 2 ओल, तो ये इसका नाम बनेगा, ठीक है, 3 साइक्लोहेक्साइल ब्यूटेन 2 ओल। ये था हमारा सेकंड रूल। अब आगे चलते हैं थर्ड रूल की तरफ। थर्ड रूल में क्या है कि अगर, अगर हमारी रिंग में ही मल्टीपल बॉन्ड्स हों और फंक्शनल ग्रुप्स हों, दोनों चीजें एक साथ आ जाएं, तो हमें प्रेफरेंस के ऑर्डर को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है ना। मल्टीपल बॉन्ड्स हों, फंक्शनल ग्रुप्स हों, जैसे कि हमने पहले रीड किया था कि सबसे छोटा नंबर देंगे फंक्शनल ग्रुप को, उसके बाद में डबल बॉन्ड है, उसके बाद में है ट्रिपल बॉन्ड, और सबसे लास्ट में होगा सब्स्टिट्यूएंट। एग्जाम्पल्स नोट डाउन करते हैं। सो, ये है हमारी दो एग्जाम्पल्स। अब देखिए जो हमारा सबसे पहला एग्जाम्पल है, यहां पर अब क्या होगा कि हमें सबसे ज्यादा जो प्रेफरेंस देनी थी वो था फंक्शनल ग्रुप, बाद में था डबल बॉन्ड, ठीक है ना। तो डबल बॉन्ड ये रहा, डबल बॉन्ड को हमें यहीं से स्टार्ट करना है। अब दो तरह के हमारे पास ऑप्शन है। पहला ऑप्शन अप्लाई करते हैं, क्या आएगा, इसको देते हैं 1 नंबर, ठीक है ना, 1 2 3। तो हमारे सब्स्टिट्यूएंट्स जो हैं वो एक तो आ रही है डबल बॉन्ड की पोजीशन 1, फिर सब्स्टिट्यूएंट्स की पोजीशन 1 2 3, ओके। दूसरा ऑप्शन हमने क्या सोचा कि डबल बॉन्ड को तो एक नंबर ही मिलना चाहिए, ठीक है ना, डबल बॉन्ड को एक नंबर मिलना चाहिए, ओके है। अगर हम यहां से शुरू कर दें 1, तो देखिए दूसरी बात का आपको ये ध्यान रखना है कि डबल बॉन्ड का 1 नंबर उसी वक्त ही माना जाएगा अगर 2 नंबर भी उसके ही दूसरे कार्बन का हो। ये नहीं कि हम यहां से इस तरफ को चले जाएं फिर हम इसको 5 नंबर ही देने पाएंगे, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो हमें 2 यहीं पर लगाना होगा, 3 4 5। अब इसका फायदा क्या हुआ, डबल बॉन्ड की पोजीशन 1, ठीक है, और इस ग्रुप की पोजीशन भी 1 आ गया यहां पर फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस।
Set of the lowest locants के अकॉर्डिंग, और लास्ट वाले की 5। तो हमने उसमें क्या सीखा था कि फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस जिसका छोटा नंबर होगा वही राइट होगा। So this is right one, this is wrong. Okay, ये बात का आपको ध्यान रखना है, नंबरिंग करना ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स के ही एमसीक्यूज बनते हैं, ठीक है ना, ऐसी प्रॉब्लम्स के ही एमसीक्यूज बनते हैं। तो इसका नाम अब आप यहां से ये इजीली लिख सकते हैं, क्या आएगा, one five dimethyl, one five dimethyl, one और 5 पर है methyl group, so one five dimethyl, 5 member है, cyclo pent two ene, uh, sorry one ene, pent के साथ 1 नंबर पर है ईन, सो पेंट 1 ईन। अब दूसरी तरफ देखिए कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस किसकी रहती है, फंक्शनल ग्रुप की। तो फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, this is the ketonic group. अब देखिए 2 नंबर इस तरफ आना है या फिर इस तरफ आना है, क्या फॉलो करेंगे, प्रेफरेंस को, मल्टीपल बॉन्ड की प्रेफरेंस ज्यादा है सब्स्टिट्यूएंट से, सो इसकी 2 3 4 5 6, ठीक है। तो यहां पर अगर आप लोएस्ट सेट ऑफ लोकेंट्स के रूल को भी अप्लाई करते हैं, बट उससे ज्यादा हमारा प्रेफरेंस ज्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो यहां पर आपको याद रखना है प्रेफरेंस जो होती है कि फंक्शनल ग्रुप की प्रेफरेंस हमें सबसे ज्यादा रखनी है, उसके बाद में मल्टीपल बॉन्ड्स की, वो हमें यहां पर फॉलो करना है, ठीक है। सो नाम बनाइए, क्या बनेगा, 5 और 6 पर है डाईमिथाइल, ठीक है, 5 6 डाईमिथाइल, देन 6 की चेन है cyclo hex 2 ene and 1 one, 1 पर लगा है ketonic group, 5 6 dimethyl cyclohex 2 ene 1 one. Next is the, जब फंक्शनल ग्रुप साइड चेन में हो और हमारी जो रिंग है उसमें भी फंक्शनल ग्रुप या फिर कोई ना कोई मल्टीपल बॉन्ड हो, फिर हमें क्या करना है, ठीक है। देखिए जो भी मैं एग्जांपल से पहले आपको बताता हूं कि इस केस में क्या आने वाला है, उसको ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है। उसी के साथ आप इन एग्जांपल्स में डिफरेंस याद रख सकते हैं। साइड चेन में भी फंक्शनल ग्रुप है और हमारी रिंग में भी फंक्शनल ग्रुप या फिर मल्टीपल बॉन्ड्स हैं, ठीक है। उस केस में हमें क्या करना है, एग्जांपल्स उतारते हैं।
सो, ये दोनों एग्जांपल्स हैं हमारे पास, ध्यान से देखिए। साइड चेन में है फंक्शनल ग्रुप और रिंग में है मल्टीपल बॉन्ड, ठीक है। और यहां पर भी ऐसा ही है, साइड चेन में है फंक्शनल ग्रुप और रिंग में भी है फंक्शनल ग्रुप। अब यहां पर हमारा फंक्शनल ग्रुप्स का ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस, जो कि हमने पिछली वीडियो में देखा था, वो काम आएगा। कौन से फंक्शनल ग्रुप की प्रेफरेंस ज्यादा है उसको हम अपनी पेरेंट चेन मानेंगे, ठीक है। तो अगर हम यहां पर देखें तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप की प्रेफरेंस तो सबसे ही ज्यादा होती है, तो इसका मतलब हमारी साइड चेन जो है वो बन जाएगी पेरेंट चेन, इसे हम as a side chain assume करेंगे, ठीक है। This is our substituent group, okay. तो एक नंबर तो इसको ही मिलने वाला है, टू थ्री। अब हमारी कंडीशन क्या होती है कि पेरेंट चेन के साथ डायरेक्टली अटैच जो कार्बन एटम है साइड चेन का, अगर साइड चेन की भी नंबरिंग होनी है तो हम उसको ही वन नंबर देंगे हमेशा। तो वन नंबर मिल गया इसको, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, ये इसकी अपनी नंबरिंग है, ये ध्यान में रखना है। अब यहीं से शुरू करते हैं। हमारा मेन नाम तो इसका बनेगा प्रोपेनोइक एसिड बन रहा है, बट उसके साथ थ्री पर क्या लगा है, थ्री पर क्या लगा है, उसका नाम के अंदर भी नंबरिंग है तो उसको ब्रैकेट में डालेंगे, ठीक है। थ्री पर क्या लगा है, अब इसका नाम बनाएं फोर मिथाइल, फोर मिथाइल, ठीक है। साइक्लोहेक्स, सिक्स मेंबर रिंग है, साइक्लोहेक्स, टू पर डबल बॉन्ड, टू इन। अब इसकी अटैचमेंट का भी आपको नंबर डालना है, अटैचमेंट का नंबर, ठीक है। अटैचमेंट कहां से है, वन आइल, क्योंकि जो भी सब्स्टिट्यूएंट होता है उसको हम आइल बना देते हैं, अल्काइल, ऐसे ही इसका वन आइल, वन आइल। अब इसका नाम प्रोपेनोइक या फिर प्रोपेन वन ओइक एसिड, चाहे आप डायरेक्टली लिख दें propanoic acid. So this is its name. तो ऐसी प्रॉब्लम्स के एमसीक्यू बनते हैं, ठीक है। मैं आपको बार-बार बता रहा हूं एमसीक्यू क्यों बनना है, क्योंकि एक केस ये बनता है कि हम इसे अपना मेन, अ, पेरेंट चेन मान लें, इसको हम मान लें सब्स्टिट्यूएंट, तो ऐसे वो बना सकते हैं और यहाँ पर आपको कंफ्यूजन करवा सकते हैं, कोई भी ऑप्शंस बनाए जा सकते हैं। ऐसे इसको देखते हैं। अब इसमें ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस को देखें, किसकी ज्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे लिए, कौन रहेगा वो, that is the C double bond O group, that is the ketonic group. Ketonic group की प्रेफरेंस है ज्यादा, तो हम उसको देंगे अपना पेरेंट चेन, ठीक है। तो ये बनेगा हमारा पेरेंट ग्रुप, ये बनेगी हमारी side chain. So this is our side chain substituent, क्योंकि केटोनिक ग्रुप की प्रेफरेंस ज्यादा है, ठीक है। सबसे पहले हमने क्या देखा था कि जिसके पास है फंक्शनल ग्रुप वही हमारी पेरेंट चेन, ठीक है, उसमें तो कोई डाउट नहीं था। और दूसरी बात थी कि अगर साइड चेन का साइज ज्यादा हो गया है रिंग से तो वो हमारी पेरेंट चेन। अब थर्ड केस ये क्या है, दोनों के पास है फंक्शनल ग्रुप, तो ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस देखना है, ठीक है।
इसको देते हैं वन नंबर, इसको देते हैं टू नंबर। अब इसकी अपनी खुद की होगी ना यहाँ पर नंबरिंग वन टू थ्री, इसके आगे नहीं हो सकती नंबरिंग, विच का, इनके बीच में कौन आ चुका है, नाइट्रोजन आ गया इसलिए, ठीक है। नाम लिखते हैं, टू नंबर पर क्या जुड़ा है, इसके टू नंबर पर क्या जुड़ा है, टू। अब इसका नाम लिखें, यहां पर एक है हाइड्रोक्सी और इसका नाम क्या लिखेंगे, मिथाइल अमाइनो, मिथाइल अमाइनो, ये एज ए सब्स्टिट्यूएंट है, ठीक है ना, मिथाइल अमाइनो। तो यहां पर हाइड्रोक्सी एच से स्टार्ट है, इसको आगे लिखते हैं टू हाइड्रोक्सी थ्री मिथाइल अमाइनो। कितने कार्बन हैं, वन टू थ्री प्रोपाइल, और इसका नाम साइक्लो, ठीक है, साइक्लो, छह मेंबर रिंग है, हेक्स एन वन ओन, ठीक है, साइक्लोहेक्सेन वन पर ओन लगा है, कीटोनिक ग्रुप है इसलिए। ओके, तो ये आपका बन जाएगा नेम। ये था हमारा पॉइंट नंबर फोर्थ। आगे चलते हैं सिक्स, पार्ट नंबर फिफ्थ। जब दोनों में सेम फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो हमें क्या करना है, जब दोनों के पास ही सेम फंक्शनल ग्रुप हो, ठीक है ना। यहां पर तो हमने ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस को देख लिया था, अगर साइड चेन और साइक्लिक पार्ट के पास दोनों के पास ही सेम फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो हमें क्या करना है। एग्जाम्पल लिखते हैं। So this is the example. अब देखिए कि ये जो है हमारी साइड चेन एंड ये है हमारा रिंग वाला पार्ट, इसके पास भी C H O aldehydic group, उसके पास भी C H O aldehydic group, दोनों के पास ही same substituent, same functional group sorry. अब हमें साइज देखना पड़ेगा, किसका साइज है इनमें से ज्यादा, किसके पास है नंबर ऑफ कार्बन एटम ज्यादा, वो हमारी बनेगी पेरेंट चेन। तो ध्यान से देखिए साइड चेन के पास ज्यादा कार्बन है तो इसका मतलब है ये हमारी बनेगी parent chain. So this is our side chain, ये होगी साइड चेन। इसको मिलता है वन नंबर ऑलवेज, एल्डिहाइडिक ग्रुप है चार पाँच छः सात। अब इसकी अपनी होगी अंदर नंबरिंग, यहां से शुरू करनी पड़ेगी वन टू थ्री। अब सेवन नंबर पर क्या जुड़ा है, अब इसका नाम क्या लिखना है, ये सी एच ओ जब एज ए सब्स्टिट्यूएंट माना जाता है तो हम इसे क्या लिखते हैं, फॉर्माइल, थ्री फॉर्माइल साइक्लो पेंट, ठीक है, साइक्लोपेंटाइल आना था, ठीक है ना, पेंटाइल होता है तो उसकी पोजीशन लगा देते हैं साइक्लो वन पेंटाइल। बाकी इसका नाम सेवन है तो हेप्ट एन वन अल, तो ये मैं आपको बता दूं इस वन को स्किप किया जा सकता है, हेप्टेनल, ठीक है।
सो, अगर इसका साइज होता छोटा तो हम अपनी रिंग को ही अपनी पेरेंट चेन मान लेते, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सो, एक एग्जांपल इसमें करते हैं जब बेंजीन और साइक्लिक रिंग दोनों जुड़ी हों, ठीक है, आपस में। This is the example. तो यहां पर अब क्या है कि NO2 और हेलोजन्स, इन दोनों को हम मानते हैं सब्स्टिट्यूएंट्स, ठीक है, और अब बेंजीन की इंपॉर्टेंस इससे ज्यादा रहेगी, ठीक है, तो हमारी जो पेरेंट चेन रहने वाली है that is the benzene, okay. अब मतलब ये हमारा बन गया सब्स्टिट्यूएंट। अब सब्स्टिट्यूएंट के कार्बन को एक नंबर मिलेगा, चाहे इधर से जाएं चाहे उधर से जाएं, सेम नंबरिंग होगी 1 2 3 4, इसके अंदर अलग से नंबरिंग होगी 1 2, ठीक है। अब इसका नाम क्या बनेगा, एक नंबर पर क्या जुड़ा है, 1 नंबर पर है 1 पर है 2 मिथाइल साइक्लोहेक्साइल, ठीक है। 1 पोजीशन पर क्या जुड़ा है, रिंग की अब लगाते हैं 2 पर मिथाइल, 6 मेंबर है साइक्लोहेक्साइल और 4 पर है नाइट्रोबेंजीन, 4 नाइट्रोबेंजीन। तो ये आपका नाम बनेगा। 1 पर है 2 मिथाइल साइक्लोहेक्साइल, 4 पर है नाइट्रोबेंजीन। साइक्लिक कंपाउंड्स की आखिरी एग्जांपल है, इसके बाद लास्ट है इनकी टाइप 7th नंबर। काफी सिंपल है, जब साइक्लिक रिंग के साथ डायरेक्टली कोई कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हो तो हमें उसका नेम कैसे लिखना है, ठीक है। Carbon containing functional group examples लिखते हैं। सो, जब कोई carbon containing functional group cyclic ring के साथ डायरेक्टली जुड़ा होता है तो हम उसकी नंबरिंग तो हो जाती है, उसको ही हम देते हैं एक नंबर। उसका जो नाम होता है उसको हम अलग से यहां पर लिखते हैं, मतलब इसको हम क्या लिखेंगे, इसका नाम अलग, इसका नाम अलग यहां पर उतारेंगे। इसका नाम क्या बनेगा, साइक्लो, ठीक है ना, 6 मेंबर की रिंग है, इसका नाम तो हम सिंपली यहां पर लिख देंगे साइक्लोहेक्सेन, और साथ में क्या आएगा, कार्बोनाइट्राइल, ठीक है, सीएन का नाम हम क्या लिखेंगे, carbonitrile, cyclohexane carbonitrile. So this becomes cyclohexane carbonitrile. ऐसे ही यहां पर होगा, इसकी प्रेफरेंस रहती है ज्यादा, CHO है इसको एक नंबर देते हैं, दिस इज 2। कीटोनिक ग्रुप जब हमारा एज ए सब्स्टिट्यूएंट बन जाता है तो उसका नाम ओक्सो, सो 2 पर जुड़ा है ओक्सो, ठीक है, बाकी साइक्लोहेक्सेन और एक नंबर पर क्या जुड़ा है, कार्बेल्डिहाइड। इसका नाम क्या लिखेंगे, कार्बेल्डिहाइड। जब ये वर्ड आ जाता है ना आगे इसके कार्ब, मतलब जो उसका सी एटम है उसको भी अलग रखा गया है, ठीक है ना। इस सारे ग्रुप का नाम है ये कार्बेल्डिहाइड। ये हमारा मेन फंक्शनल ग्रुप है, प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप है। तो ये थे सभी आपके साइक्लिक कंपाउंड्स। अब हम इसके बाद शुरू करने वाले हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स की नेमिंग, ठीक है। तो आई होप आप सबने यहाँ तक नोट डाउन किया होगा, सभी रूल्स आपको अंडरस्टैंड हो गए होंगे। अब हम इसके बाद शुरू करने जा रहे हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स की नेमिंग। ध्यान से आपको अंडरस्टैंड करना है एरोमेटिक कंपाउंड्स की नेमिंग को, ठीक है। इसमें भी सेम पार्ट है कि हम एग्जाम्पल्स के साथ ही इसको समझने की कोशिश करेंगे। सो बेसिकली जो एरोमेटिक कंपाउंड्स हैं उनके दो पार्ट हो सकते हैं एरोमेटिक कंपाउंड्स के। एक तो होते हैं न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूटेड, न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूटेड का मतलब, और एक होते हैं हमारे पास साइड चेन सब्स्टिट्यूटेड, ठीक है। न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूटेड का मतलब क्या है कि जो बेंजीन रिंग होती है, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं सॉरी कि एरोमेटिक कंपाउंड्स मतलब बेंजीन के कंपाउंड्स, और भी कुछ कंपाउंड्स होते हैं जो कि नॉन बेंजीनोइड्स होते हैं बट एरोमेटिक करेक्टर होता है, उनके बारे में हम अलग से बात कर लेंगे। अभी आपको ये देखना है कि बेंजीन वाले जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं उनकी नेमिंग हमें कैसे करनी है, ठीक है। अगर फंक्शनल ग्रुप बेंजीन के साथ डायरेक्टली जुड़ा है, ठीक है, तो वो बन जाएगा न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूटेड। अगर फंक्शनल ग्रुप बेंजीन की साइड चेन में जुड़ा है तो वो बनेगा साइड चेन सब्स्टिट्यूटेड, ठीक है। साइड चेन में होने के कारण हम अगर बेंजीन को एज ए सब्स्टिट्यूएंट माना जाए, मतलब फंक्शनल ग्रुप साइड चेन के पास है तो बेंजीन हमारी सब्स्टिट्यूएंट बन जाएगी, तो हम उसका नाम यूज करते हैं फिनाइल ग्रुप। क्या लिखते हैं, फिनाइल ग्रुप। न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूटेड में तो मोस्टली के, के स्पेशल नेम होते हैं या फिर हम उन्हें as a derivative of the benzene लिखते हैं, ठीक है, डेरिवेटिव ऑफ बेंजीन। तो ये कुछ बातें हैं आपको याद रखनी है, बाकी सभी एग्जाम्पल्स के साथ ही आपका होने वाला है काम, ठीक है। तो इसमें कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं, सिंपल सी एग्जाम्पल्स हैं, नोट डाउन करते हैं पहले। तो दीज आर द एग्जाम्पल्स। सबसे पहले हम करते हैं इसको, ठीक है। सो दिस इज, uh, 1 2 3, ठीक है। नंबरिंग साइड चेन की हुई है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ये एक स्पेशल यहाँ पर एग्जाम्पल है। स्पेशल क्यों है कि इसके बहुत सारे नाम बनाए जा सकते हैं। जो इसका मोस्ट हम यहाँ पर यूज करते हैं, जो कि IUPAC के न्यू कन्वेंशंस के अकॉर्डिंग इसका नेम एक्सेप्ट है, एक्सेप्टेड है, वो क्या है कि हम इसको लिखेंगे बेंजीन, सिंपल बेंजीन। ये है 3 कार्बन का प्रोपाइल, ठीक है। सो प्रोपाइल बेंजीन, सिंपल है, बट प्रोपाइल की अटैचमेंट कौन से कार्बन से हुई है वो हमें यहाँ पर लिख देना है, टू प्रोपाइल बेंजीन, ठीक है। एक हम इसका नेम और बना सकते हैं, बट उसमें हमें बेंजीन को as a phenyl group assume करना पड़ेगा, ठीक है, बट उससे अच्छा ये नेम रहता है। और इसका एक कॉमन नेम है that is called cumene, this is called cumene. आपने कई रिएक्शंस में से यूज किया होगा क्यूमिन, ये फिनोल बनाने के रिएक्शन में काम आता है क्यूमिन, ठीक है। नेक्स्ट इज दिस वन। हमने इससे पिछली वीडियो में एक रूल किया था कि जब double bond as a substituent में प्रेजेंट हो, इसका नाम हम क्या लिखते हैं, इथिनाइल। इसको क्या लिखेंगे, ethynyl. So this becomes ethynyl benzene, ठीक है। सो, मैं सिर्फ आपको स्पेशल एग्जांपल्स ही यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जो सिंपल नेम्स होते हैं वो आपको खुद रीड करने हैं, ठीक है। This is very very important. अब देखिए फंक्शनल ग्रुप, चाहे वो कोई सब्स्टिट्यूएंट है जैसे कि क्लोरीन है, वो साइड चेन के पास है, ठीक है। क्लोरीन जो है वो साइड चेन के पास है, तो हमारा जो पेरेंट चेन है वो ये बन जाएगा। इसका तो एक नंबर ही बनेगा, ठीक है ना, एक नंबर चाहे उतारें चाहे ना उतारें। सो यहाँ पर अंडरस्टूड है, तो हम इसको क्या लिखेंगे, डाइक्लोरोफिनाइल मीथेन। इसका क्या नाम बनेगा, dichlorophenyl methane. So this becomes dichloro, और बेंजीन एज ए सब्स्टिट्यूएंट है, ठीक है ना, इसका नाम हमने फिर क्या यूज करना है, फिनाइल, डाइक्लोरोफिनाइल बेंजीन। सो ये इसका फुल नेम बन जाएगा, ठीक है। सो देखिए जो एरोमेटिक कंपाउंड्स की नेमिंग होती है वही सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है, बट इसमें अगर आप एक बार इनको अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो काफ़ी इजीली आपको ये सभी एग्जांपल्स आ जाएंगी। आगे करते हैं कुछ और examples. So these are the examples. तो हम सबसे पहले इसका नाम लिखते हैं। अब देखिए ध्यान से, मेन फंक्शनल ग्रुप है ये, ठीक है, OH, मतलब एक नंबर मिलेगा इसको, दो नंबर मिलेगा इसको, ठीक है। सो दो नंबर पर क्या लगेगा, phenyl group, one two. So two पर है फिनाइल, ठीक है, इसका नाम हो गया। ये दो कार्बन है, टू फिनाइल इथेन वन ओल, ठीक है, एक अल्कोहल है जो कि साइड चेन के पास था फंक्शनल ग्रुप, इसलिए इसका ये नाम बना है। Next is very very important name, इसको अब आपको ध्यान से देखना है। अब देखिए दो फंक्शनल ग्रुप हैं, CHO की प्रेफरेंस ज्यादा है और बेंजीन के साथ जुड़ा हो CHO, that is called benzaldehyde, benzene के साथ जुड़ा हो OH, that is called phenol. ऐसे हम जो इनके नेम होते हैं, बेंजीन के साथ NH2 aniline, बेंजीन के साथ C O O H that is the benzoic acid, ऐसे नेम हम डायरेक्टली यहाँ पर यूज कर लेते हैं। तो मतलब इसका नाम हम क्या बना देंगे, दैट इज बेंजल्डिहाइड। इसको एक नंबर, इसको दो number, O H as a substituent क्या बनेगा, two hydroxy benzaldehyde, two hydroxy benzaldehyde, ये इसका नेम बन जाएगा। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। टू हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड का एक और स्पेशल नेम है, दैट इज द सैलिसैल्डिहाइड। सैलिसैल्डिहाइड ये आपको याद रखना है, सैलिसैल्डिहाइड ये बहुत सारी रिएक्शंस में भी यूज होता है। ठीक है, salicyaldehyde. Next is this one, दोनों तरफ सेम बेंजीन रिंग्स लगी हैं, एक को हम मान लेते हैं सब्स्टिट्यूएंट, दूसरी को मान लेते हैं प्रिंसिपल, एक है पेरेंट चेन। तो इसको मान लिया सब्स्टिट्यूएंट, जब ऑक्सीजन है बीच में so this is ether. Ether में क्या लगता है, हम अल्कोक्सी नाम यूज करते हैं, ऑक्सी वर्ड साथ में लगा देते हैं, so this becomes phenoxy, phenoxy benzene. So this is the phenoxy benzene. Okay, आगे चलते हैं, कुछ और ऐसी कॉम्प्लेक्स एग्जांपल्स को डिस्कस करते हैं। So these are the examples. अब देखिए फिर से जो हमारी साइड चेन है उसके पास है ये सीओ ग्रुप। ठीक है, ये क्या बन रहा है, ये बन रहा है एक कीटोन। ठीक है, ये हमारा बन रहा है कीटोन, इसको हम देते हैं वन नंबर, टू, थ्री। सो वन पर क्या जुड़ा है, फिनाइल, वन फिनाइल, और उस तीन कार्बन की चेन को हम नाम दे देंगे प्रोपेन वन ओन। ठीक है, वन नंबर पर है फिनाइल, तीन कार्बन है प्रोपेन, और एक नंबर पर है कीटोनिक ग्रुप वन ओन, और इसका नाम फिनाइल, क्योंकि ये है हमारा एक अमाइन, ठीक है ना, प्राइमरी अमाइन, ये हमारा बन गया यहाँ पर पेरेंट चेन, उसके बाहर क्या लगा है फिनाइल, एक कार्बन के लिए मीथेन अमाइन, ठीक है, फिनाइल मीथेन अमाइन, ये बन जाएगा phenyl methane amine. Also next is the अगली एग्जांपल काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर CO के साथ NH है और एक साइड पर है CH3। अब N के साथ जो ये फिनाइल ग्रुप जुड़ा है, so this becomes N phenyl, N phenyl ethanamide, ये बन जाएगा N, N के साथ क्या जुड़ा है फिनाइल, N phenyl, ये दो कार्बन, और ये होते हैं अमाइड्स, CONH2 क्या होते हैं अमाइड, N phenyl ethane, दो कार्बन है, ईथेन अमाइड।
N phenyl ethane amide. So this becomes, इसका एक और नाम है दैट इज एस्टानिलाइट, एस्टेनिलाइट, ये काफी इंपॉर्टेंट है, एस्टेनिलाइट। इसका ये नाम क्यों रखा गया है? क्योंकि बेंजीन के साथ NH2 को हम एनिलीन बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? एनिलीन। तो एनिलीन के साथ यहां पर उन्होंने क्या ग्रुप जोड़ दिया है? That is एस्टा group. C H three C O group को हम क्या नाम देते हैं? एस्टा। C H three C O group, आपने बहुत सारी रिएक्शंस रीड की होंगी, एस्टाइलेशन, तो एस्टेनिलाइड, इन दोनों को जोड़ दिया गया, सो दिस बिकम्स ए एस्टेनिलाइड। ऐसे ही होता है बेंजेनिलाइड, ठीक है। सो, इसके बाद है हमारे पास कुछ ऐसी एग्जांपल्स जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जिनमें हमें नॉर्मली कंफ्यूजन होती है, ठीक है। सो, हम सबसे पहली एग्जांपल करते हैं। इसमें रूल है कि अगर दो या दो से ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप्स हों तो हमें क्या करना होगा कि हमें प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप को सेलेक्ट करना पड़ेगा। ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप जब कोई बेंजीन के साथ जुड़ा होता है उसका हम एक अलग नाम रखते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था बेंजीन के साथ OH जुड़ा होगा तो फिनोल, COOH जुड़ा होगा तो हम उसको बोल देते हैं बेंजोइक एसिड, ये होती है फिनोल। तो आई थिंक अगर आपने क्लास प्लस टू तक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को रीड किया है, ये काफ़ी बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अगर COOH जुड़ा है so this is the benzoic acid, this is phenol. ऐसे ही सभी के एक जनरल नेम्स होते हैं, वो हम साथ में यूज कर लेते हैं। एग्जांपल्स देखते हैं इसके लिए। सो, ये है कुछ एग्जांपल्स, ठीक है। तो सबसे पहला हमारा काम क्या है कि प्रिंसिपल जो हमारा पे-, जो हमारा यहाँ पर मेन फंक्शनल ग्रुप होगा उसको सिलेक्ट कर कर उसको बेंजीन रिंग के साथ जोड़ देना है। अगर उसका कोई स्पेशल नाम ना हो तो हम फिर भी अपना एक प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप ही सिलेक्ट करेंगे, उसका नेम एंड पर लिखेंगे और बाकी सभी फंक्शनल ग्रुप्स को एज ए सब्स्टिट्यूएंट्स वहां पर रख लेंगे। तो यहाँ पर OH बनेगा हमारा प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप, क्योंकि हमने देखा था कि इसकी प्रेफरेंस तो सबसे लास्ट में थी, ठीक है ना। ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस आपको इससे पिछली वीडियो में मिल जाएगा, प्लीज उसको याद रख लें। मैंने आपको उसमें भी बताया था ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस भी बहुत बार पेपर में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, ठीक है। सो एक नंबर इसको मिलेगा, दो नंबर इसको मिलेगा। इसका नाम क्या है? फिनोल, और बाहर का रह गया टू पर है N H two, that is amino, ठीक है ना। सब्स्टिट्यूएंट आएगा तो अमाइनो बन जाएगा। So this named as two amino phenol, simple सा नाम है टू अमाइनो फिनोल, ठीक है। नेक्स्ट इज दिस वन। अब कार्बोक्सिलिक ग्रुप की प्रेफरेंस तो सबसे ज्यादा होती है, ठीक है ना, तो इसकी प्रेफरेंस हुई सबसे ज्यादा। ये क्या बन गया?
बेंजोइक एसिड। अब इसको मिला एक नंबर, ठीक है। अब आपको याद रखना है कि हमारे पास जब हमने नंबरिंग करनी है, दो रूल्स होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट कौन होता है, set of the lowest locants, और उसके बाद हम क्या फॉलो करते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, ठीक है ना। लोएस्ट लोकेंट्स के अकॉर्डिंग हम इस रास्ते जाएं या फिर इस रास्ते जाएं, अगर यहां पर जाते हैं टू थ्री, इसको नंबर मिलता है थ्री, अगर यहां से शुरू करते हैं टू थ्री फोर तो यही ठीक रहेगा, ठीक है ना, three number, so two three four, okay. Alphabetically के अकॉर्डिंग भी ब्रोमो का बी आता है आगे, तो वही से शुरू करना था, दोनों के अकॉर्डिंग सेम है। तो ये क्या बना, एक लगा है ब्रोमीन, एक लगा है तो OH एज ए सब्स्टिट्यूएंट हम इसको क्या बोलते हैं, हाइड्रोक्सी, ठीक है। बी को आगे लिखेंगे, so three bromo four hydroxy, okay, and this is named as benzoic acid, benzoic acid. तो काफी सिंपल है, अगर आप एक बार इनको अंडरस्टैंड कर लेते हैं तो बिल्कुल सिंपली आपके सभी हो जाएंगे। अब इसमें भी सेम होगा, दिस इज बेंजोइक एसिड और वन टू थ्री फोर, फोर पर क्या लगा है, एन ओ टू, एन ओ टू का तो हम वैसे भी नाम आगे ही लिखते हैं, ये सिंपली क्या रीड करते हैं, नाइट्रो। तो ये क्या बनेगा, फोर, फोर पर है नाइट्रो और बेंजोइक एसिड। सो ये थी कुछ सिंपल एग्जांपल्स। आगे चलते हैं नेक्स्ट रूल की तरफ। So these are some examples, ठीक है। तो इसमें फिर से हमारे पास दो रूल्स बनते हैं। सबसे पहला set of the lowest locants and second is the alphabetical order, ठीक है ना। तो दूसरी जो इसमें बात रहती है कि अगर कोई ऐसा ग्रुप है जिसको बेंजीन के साथ जोड़कर कोई स्पेशल नेम बनता है उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसकी बात करें तो कोई भी ऐसा ग्रुप इसमें नहीं है जिसको बेंजीन के साथ जोड़कर कोई स्पेशल नाम बनता हो। क्लोरो और नाइट्रो दोनों ही प्रीफिक्स यूज होते हैं, ठीक है। तो हमें set of the lowest locant सबसे पहले देखना है। तो मतलब अगर मैं यहां से शुरू करूं वन टू थ्री, ठीक है ना, कौन कौन बन रहे हैं, वन एंड थ्री। तो अगर यहां से शुरू करते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, यहां पर फाइव मिलता है, वन टू और फाइव। एक ऑप्शन और बचता है वन टू थ्री फोर। तो सबसे अच्छा कौन सा पाथ है, यही वाला हमारे लिए पाथ सबसे अच्छा रहेगा, वन टू थ्री फोर। अब इसमें ध्यान से देखिए कि set of the lowest locant भी अप्लाई हुआ है और अल्फाबेटिकल ऑर्डर भी अप्लाई हो गया है। बट मैंने आपको शुरू में बताया था अल्फाबेटिकल ऑर्डर चाहे आपका मिस हो जाए but set of lowest locant rule को नहीं भूलना है आपको, ठीक है। दोनों ही अप्लाई हो चुके हैं। वन पर है क्लोरो, टू और फोर पर है नाइट्रो, ठीक है। तो इसका नाम क्या हम लिखेंगे, वन क्लोरो One chloro two four dinitrobenzene, dinitrobenzene. Okay, simple सी बात है। इससे अगली एग्जांपल देखते हैं। अब देखिए सबसे पहले हमें क्या देखना है कि बेंजीन के साथ कोई ऐसा ग्रुप तो नहीं जुड़ा जिसका कि कोई स्पेशल नेम बनता है। अगर कोई फंक्शनल ग्रुप है तो वही हमारा मेन होगा, उसको ही हम एक नंबर देंगे या फिर उसी को बेंजीन के साथ जोड़कर उसका स्पेशल नेम बनाएंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर कोई फंक्शनल ग्रुप ऐसा नहीं है, बट एक ऐसा सब्स्टिट्यूएंट है जिसको बेंजीन के साथ जोड़ेंगे तो कोई स्पेशल नेम बन सकता है। वो क्या है? सी एच थ्री। अगर हम सी एच थ्री यानी कि मिथाइल ग्रुप को बेंजीन के साथ जोड़ते हैं तो क्या नाम बनता है? That is the toluene, ठीक है। बेंजीन के साथ जुड़ा होता है मिथाइल ग्रुप, उसको हम बोलते हैं टोलुइन। तो इसको हम देते हैं वन नंबर। अब टू तो इसी को मिलने वाला है, ठीक है ना, थ्री फोर। अब इसका नाम क्या बन गया? This is named as the toluene. Two पर है क्लोरो, फोर पर है नाइट्रो, तो इसका नेम बन गया टू क्लोरो फोर नाइट्रो टोलुइन, ठीक है। तो ऐसे आपको इनके नेम्स बनाने हैं, two chloro four nitro toluene. Okay, next चलते हैं एग्जांपल दिस वन। अब इसमें कोई ऐसा ग्रुप हो, देखिए ध्यान से, जिसको के बेंजीन के साथ जोड़ें कोई स्पेशल नेम बन जाए। अब यहां पर दो है, एक है सी एच थ्री और एक है ये O M E, M E मतलब मिथाइल, ओ सी एच थ्री, ठीक है। अब इसमें आएगी यहां पर प्रेफरेंस की बात। ओ मतलब ईथर, ईथर्स एक फंक्शनल ग्रुप में ही गिने जाते हैं, ठीक है ना। ये तो एक सब्स्टिट्यूएंट है, अल्काइल ग्रुप है, तो हमारे फंक्शनल ग्रुप की प्रेफरेंस रहेगी ज्यादा, तो हम इसको अपना यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप ही मान लेंगे। इन दोनों को एज ए सब्स्टिट्यूएंट ही यहाँ पर किया जाएगा ट्रीट। सो इसको हम देंगे नंबर वन, ठीक है, इसको टू थ्री फोर। बेंजीन के साथ ओ सी एच थ्री जुड़ा हो उनका नाम क्या होता है? That is anisole, this is named as anisole. और क्या रह गया? टू पर क्लोरो, फोर पर मिथाइल, तो नाम क्या बनेगा? टू क्लोरो फोर मिथाइल, एक ही रो में आपको लिखना है एनिसोल, ठीक है, ये इसका नाम बनेगा टू क्लोरो फोर मिथाइल एनिसोल, ठीक है। अब लास्ट को देखते हैं, उसमें तो आपके पास डायरेक्टली एक फंक्शनल ग्रुप ही है O H, that is named as phenol, तो काफी सिंपल हो जाएगा। इसका नाम अब आपको खुद लिखना है, जल्दी से इसका नाम बताइए, इसका नाम क्या बनेगा? ये बन गई फिनोल, यहाँ पर वन नंबर है, यहाँ पर टू थ्री फोर, फोर पर जुड़ा है यहाँ पर आयोडीन और टू पर है methyl group, four iodo two methyl phenol, इसका नाम क्या बनेगा? फोर आइडो two methyl toluene, uh, sorry phenol, ठीक है, ये इसका नाम बन जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या सीखा कि अगर सब्स्टिट्यूएंट कोई ऐसा है, कोई फंक्शनल ग्रुप वहाँ पर नहीं है, सब्स्टिट्यूएंट कोई ऐसा है जिसको के बेंजीन के साथ जोड़ेंगे तो स्पेशल नेम बनेगा, तो वो फिर हमें उसका बनाना है। अगर कोई फंक्शनल ग्रुप जुड़कर स्पेशल नेम बनाता है, सब्स्टिट्यूएंट भी है बट फंक्शनल ग्रुप की ज़्यादा प्रेफरेंस है, यहाँ पर भी फंक्शनल ग्रुप की ज़्यादा प्रेफरेंस है, इसे बाद में रखेंगे, ठीक है, ये बात का आपको ध्यान रखना है। एक और एग्जाम्पल इसमें हम और करते हैं और इसके बाद हमारी एरोमेटिक्स की कंपाउंड्स की IUPAC नॉमेनक्लेचर हो जाएगी खत्म, ठीक है। इससे अगली वीडियो में आपको इसके साथ रिलेटेड मिलने वाली है Isomerism, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि आपको काफ़ी कंफ्यूजन हो सकती है। हम उसकी काफ़ी प्रॉब्लम्स को यहाँ पर सोल्व करेंगे, ठीक है। सो, अगली एग्जांपल को देखते हैं। So now these are the two examples. ऐसी एग्जांपल्स हम इससे पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इसमें क्या है कि जब बेंजीन के साथ जो साइड चेन जुड़ी है, फंक्शनल ग्रुप उसमें आ जाए, ठीक है ना, अगर बेंजीन के साथ फंक्शनल, अ, साइड चेन में फंक्शनल ग्रुप हो तो हमें उसी को ही अपनी पेरेंट चेन मानना है और बेंजीन को हम क्या बनाएँगे, फिनाइल ग्रुप की तरह यहाँ पर करेंगे treat. So C H O gets one number, two three four, so four पर है फिनाइल, थ्री पर है हाइड्रोक्सी, तो हाइड्रोक्सी का नाम लिखेंगे आगे, ठीक है, और फिर है यहाँ पर फिनाइल, तो इसका होगा नाम थ्री हाइड्रोक्सी फोर फिनाइल और फोर कार्बन्स हैं, that is the butane अल, क्योंकि यहाँ पर एल्डिहाइड जुड़ा है, ब्यूटेन अल, ब्यूटेन वन अल भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ना भी लिखेंगे तो भी सही है। थ्री पर है हाइड्रोक्सी, फोर पर है phenyl, this is the phenyl group. ऐसे ही यहाँ पर देखेंगे हमारा प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप ये है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये चीज बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम क्या नाम लिखेंगे, देखिए ध्यान से, टू पर है हाइड्रोक्सी, फाइव पर है, अ, ब्रोमो एंड उसके साथ ही है हमारे पास फिनाइल ग्रुप, फोर पर ही फिनाइल ग्रुप भी है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, फाइव पर है सबसे पहले ब्रोमो, ठीक है, five bromo two hydroxy five phenyl. अब टोटल चेन कितने कार्बन है, फाइव है, तो ये बन जाएगा हमारे पास पेंट एन वन ओइक एसिड, ठीक है। ऐसे आपको इसका नेम बनाना है। सो, ये थी कुछ एग्जांपल्स। अब हम प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम्स को सोल्व करते हैं। स्टेटमेंट आपकी स्क्रीन पर है।
हमें इसका ये IUPAC name लिखना है। So this is the organic compound, इसका हमें IUPAC name लिखना है। तो देखिए यहाँ पर दो चीजें हैं, एक तो है डबल बॉन्ड, ठीक है, और सेकंड क्या है क्लोरो और ब्रोमो, जिनको कि हम एज ए सब्स्टिट्यूएंट ही यहाँ पर मानते हैं, क्योंकि हमारे ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में क्या बात होती है, फंक्शनल ग्रुप सबसे आगे, उसके बाद डबल बॉन्ड, फिर आता है ट्रिपल बॉन्ड और फिर आते हैं सब्स्टिट्यूएंट्स, ठीक है। दूसरी बात, हमें set of the lowest locants को फॉलो करना है, तो मतलब हमें डबल बॉन्ड को वन नंबर से शुरू करना पड़ेगा, ठीक है। अब वो वन नंबर की दो डायरेक्शंस हमें चेक करनी है कि मैं यहां से शुरू करूं वन टू या फिर यहां से शुरू करूं वन टू, ठीक है ना। किसमें हमें ज्यादा होता है फायदा। देखिए अगर मैं ये वाला अप्लाई करता हूं वन टू तो क्या होगा, एक आ गया वन पर, दो पर आ गया है क्लोर, वन और टू बनते हैं। बट अगर मैं ऊपर वाला यूज करता हूं वन और टू, तो वन पर ही डबल बॉन्ड है, वन पर ही सी एल है, दोनों का हमें क्या मिल जाएगा वन वन, तो यही अच्छा रहेगा, ठीक है, वन टू थ्री, ओके। तो, तो इसका नाम कैसे लिखेंगे, ब्रोमो आगे आएगा, टू ब्रोमो और वन पर है क्लोरो, टोटल छह मेंबर की रिंग है, साइक्लो वर्ड यूज होगा, दिस इज नॉट बेंजीन, ठीक है, साइक्लो हेक्स ईन, क्योंकि एक नंबर पर ईन है, चाहे आप उतार दें फिर भी ठीक है, ना भी उतारेंगे फिर भी ठीक है। टू ब्रोमो वन क्लोरो साइक्लोहेक्सीन, इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर बनता है, ऑप्शन हमारा बनता है third, third is the right answer, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम, काफी इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट आपकी स्क्रीन पर है, हमें इस कंपाउंड का IUPAC name लिखना है। तो यहां पर अब आपको ध्यान से ये देखना है कि CONH group है, दिस इज, uh, अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ये बनते हैं हमारे पास अमाइड्स, ठीक है, R C O N H two को हम क्या बोलते हैं, अमाइड्स। अब अमाइड पर अगर हम यहां से हाइड्रोजन हटाकर कुछ भी जोड़ते हैं तो वो चीज N के साथ जुड़ती है, C के साथ नहीं जुड़ती, ठीक है। सो मतलब N के साथ यहाँ पर ये रिंग जुड़ी हुई है, तो हम इसको क्या नाम दे सकते हैं, N फिनाइल्स के साथ हम इसको नाम दे सकते हैं। N फिनाइल के साथ जुड़ा है, साइक्लो रिंग जुड़ी है सिक्स मेंबर की, सुन सकता है यहां पर N phenyl N cyclo hexane carboxamide, ठीक है। हम इस कंप्लीट को क्या नाम देंगे, हमने अपने साइक्लिक कंपाउंड्स में इसके बारे में डिस्कशन की थी कि जब साइक्लिक रिंग के बाहर कोई कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप होता है, हम उसके सी एटम को अलग से नाम देते हैं, ठीक है। तो इसका नाम क्या बनेगा, एन पर है फिनाइल, साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सीमाइड, कार्बोक्सामाइड। तो ये इसका नाम बनेगा, ये एन फिनाइल साइक्लोहेक्सेन कार्बोक्सीअमाइड। तो हमारा आंसर क्या बन सकता है यहाँ से, C is the right answer, carboxamide आएगा, वाई को हम यहाँ से हटा देंगे। So this is the organic compound, हमें इसका IUPAC नेम लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पर है फंक्शनल ग्रुप दो, एक है OH, दूसरा है CN और ये है हमारा सब्स्टिट्यूएंट। तो फंक्शनल ग्रुप इन दोनों में से किसकी प्रेफरेंस होती है ज्यादा, दैट इज CN की। तो मतलब CN वाले कार्बन को एक नंबर मिलेगा। अब हमें ये देखना है कि हमें यहाँ से डायरेक्शन कौन सी सिलेक्ट करनी है, इस तरफ जाना है या फिर इस तरफ जाना है, ठीक है। क्या फॉलो करेंगे, set of the lowest locants का रूल, लोएस्ट लोकेंट्स का सेट हम ब-, यहाँ पर बनाएंगे। अगर इस तरफ जाते हैं टू थ्री तो हमें क्या मिलते हैं, वन और थ्री। अगर इस तरफ जाएंगे तो क्या मिलेंगे, वन और टू। तो हमें फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस को फॉलो करना है, तो हमें इस तरफ ही जाना होगा, वन टू थ्री फोर, इसको मिलेगा फाइव, ठीक है। अब दो नंबर पर है ब्रोमो, टू ब्रोमो, फाइव पर है हाइड्रोक्सी, फाइव पर है हाइड्रोक्सी, और का नेम क्या बनेगा, two bromo five hydroxy benzonitrile, benzonitrile. तो आपका बी ऑप्शन होगा right, two bromo five hydroxy benzonitrile. Next is the, so this is the organic compound, ध्यान से देखिए। तो फिर से यहाँ पर है फंक्शनल ग्रुप, NO2 को तो हम ऑलरेडी ही प्रीफिक्स यूज करते हैं, उसको बाहर निकाल देते हैं। मिथॉक्सी ग्रुप, इसको भी हम प्रीफिक्स ही यूज करते हैं, या फिर इसका स्पेशल नाम बना सकते थे बेंजीन के साथ जोड़कर एनीसोल, हमने इससे पहले भी एग्जांपल की थी। But CHO aldehyde group की प्रेफरेंस ज्यादा होती है, तो इसका नाम बनाएंगे हम, सबसे पहले इसको बेंजीन में इंक्लूड करेंगे, दैट इज बेंजल्डिहाइड। तो यहां से शुरू करते हैं टू थ्री फोर, अब टू पर है नाइट्रो और फोर पर है मिथॉक्सी और एम आगे आता है, फोर मिथॉक्सी और टू पर है नाइट्रो बेंजल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड। तो ये थी सिंपल सी प्रॉब्लम्स आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुकी हैं। इनमें हमें कई बार इस चीज़ के बारे में कंफ्यूजन हो जाती है कि हमें कौन सा रूल यहाँ पर फॉलो करना है, ठीक है, वही आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। सो, इसका जो अगला पार्ट होगा उसमें हम डिस्कशन करेंगे अबाउट द टॉपिक Isomerism, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। प्लीज़ इस पूरे कोर्स को ध्यान से सुनिए, नोट्स बनाइए और आपको ये सभी चीज़ें अच्छे से अंडरस्टैंड हो जाएंगी। Thanks for watching this video.